Narayan and hi I am Seema and आप सबका taruna defence academy channel में एक बार फिर से स्वागत है एंड I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम हमारा army clerk का टेस्ट पेपर फोर्थ करेंगे। तो अब हम बिना टाइम वेस्ट के हमारे टेस्ट पेपर पे चलते हैं जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। देखिए क्वेश्चन नंबर वन, भारत में ग्रामीण क्षेत्र के लिए आवश्यक औसत कैलोरी कितनी है? 2100, 2200, 2300 और 2400। तो भारत में ग्रामीण क्षेत्रों के लिए जो आवश्यक औसत कैलोरी है वो कितनी है आपकी? ग्रामीण क्षेत्रों के लिए 2400 और शहरी क्षेत्रों के लिए 2100 होती है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अब देखिए question number two, question number two है भारतीय संविधान में कितने प्रकार के न्यायिक आदेश हैं? पाँच, चार, तीन और दो। भारतीय संविधान में जो है वो आपके पांच प्रकार के न्यायिक आदेश हैं। ठीक है, अब देखिए question number third, question number third है आपका स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, नारा किसने दिया था? महात्मा गांधी ने, सुभाष चंद्र बोस ने, बाल गंगाधर तिलक ने या लाला लाजपत राय ने? बताइए किसने दिया था? तो स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूंगा, ये जो नारा है वो दिया था आपका बाल गंगाधर तिलक ने। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number four, question number four है भारत के किस राज्य के पास सबसे लंबा समुद्र समुद्रीय तट है? केरल के पास, गुजरात के पास, आंध्र प्रदेश के पास और तमिलनाडु के पास। तो भारत के किस राज्य के पास सबसे लंबा समुद्रीय तट है? वो है गुजरात। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number five, question number five है आपका नव मल्थुसियन सिद्धांत निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? रोजगार से, गरीबी से, संसाधन की कमी से या आय से। तो ये जो सिद्धांत है, प्रिंसिपल है, वो आपके संसाधन की कमी से संबंधित है। ठीक है, अब देखिए question number six, question number six है आपका निम्नलिखित में से सूर्य तथा पृथ्वी से विकिरित ऊष्मा के अवशोषण के लिए सबसे आवश्यक क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड है, ऑक्सीजन है, कार्बन मोनोऑक्साइड है या नाइट्रोजन है। तो पृथ्वी से विकिरित ऊष्मा के अवशोषण के लिए सबसे आवश्यक क्या है? Carbon dioxide. Option number A आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number seven, question number seven है आपका निम्नलिखित में से किसका शरीर सिर से पूंछ तक खंडित होता है? मोला मोलस्का, चूर्ण प्रवारा जाति, संधिपाद जाति, वलेन जाति या आंतर्गुही जाति। बताइए कौन सी जाति जो है वो सर से पूंछ तक खंडित होती है? तो वो है आपकी वलीन जाति। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब question number eight, question number eight है आपका निम्नलिखित में से किसके मध्य स्नेपस अंतराल स्थित होता है? बताइए। दो तंत्रिका कोशिका, मस्तिष्क तथा मेरुरज्जु, दो गुर्दे, इनमें से कोई नहीं। तो किसके मध्य सिनेपस अंतराल स्थित होता है? वो आपकी दो तंत्रिका कोशिका। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number nine, question number nine है आपका कौन से क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, कौन से अंग पर अंगुली के समान उभरी हुई संरचनाएँ होती हैं जिन्हें दीर्घ रोम तथा रसांकुर कहते हैं? बड़ी आंत, मूत्राशय, छोटी आंत या पेट? तो इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, छोटी आंत। अब देखिए question number ten, question number ten है आपका, निम्नलिखित में से कौन एक सदिश मात्रा नहीं है? त्वरण, विद्युत धारा, बल और संवेग। सदिश मात्रा नहीं है तो विद्युत धारा जो है वो एक सदिश मात्रा नहीं है। अब देखिए आपका मैथ का सेक्शन स्टार्ट होता है। देखिए मैथ में भी काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है आपके। देखो आपको इसको क्या करना है, आपको इसको सरल करना है। तो देखिए आपके ये जो पोर्शन है वो क्या है, देखो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं। देखो ए की क्यूब माइनस बी की क्यूब आपकी क्या होती है, वो होती है ए की क्यूब, ए की क्यूब प्लस बी की क्यूब। तो वो आपकी क्या होती है, वो होती है आपकी A plus B, A plus B, A की स्क्वायर माइनस ए बी और प्लस बी की स्क्वायर। ये होती है आपकी ए की क्यूब प्लस बी की क्यूब। तो ये आपका क्या है, ये पूरा आपका है, ये है आपका ए की क्यूब प्लस बी की क्यूब है ना। और ये आपका नीचे वाला जो है ये क्या है, ए की स्क्वायर माइनस ए बी और प्लस बी स्क्वायर। तो अगर आप ए, ए की क्यूब प्लस बी की क्यूब की जगह आप क्या लिख सकते हो, हम लिख सकते हैं ए प्लस बी ए की क्यूब माइनस ए बी और plus B square, write down कर सकते हैं। अब नीचे तो हमारा ए की क्यूब, देखिए ए की क्यूब और ये हमारा क्या हो जाएगा माइनस ए बी और प्लस बी स्क्वायर, इससे ये कट हो गया। ए प्लस बी क्या है, देखो ए आपका क्या हो गया ज़ीरो पॉइंट वन और बी आपका क्या हो गया ज़ीरो पॉइंट थ्री, तो आंसर आपका क्या आ गया ज़ीरो पॉइंट फोर। तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट फोर। ठीक है, अब देखिए question number twelve, twelve number question में आपको क्या है, देखिए आपको ये क्या दे दी, आपको ये पावर्स दे दी, तो आपका इसकी क्या बताना है, आपको मान बताना है। तो देखिए अब पहले मैं अंदर वाला बता देती हूँ आपको। एट जो है ये किसकी पावर होगी, टू की, तो टू की पावर थ्री इंटू ये क्या हो जाएगा वन अपॉन थ्री, थ्री से थ्री कट हो जाएगा। और सिक्सटी फोर किसकी क्यूब होती है, फोर की, three into one upon three, three से थ्री कट, ये क्या हो गया आपका सिक्स, सिक्स की पावर थ्री और यहाँ पे बाहर आपका क्या है सिक्स, ठीक है, उसकी पावर क्या हो जाएगी वन अपॉन फोर, यही हो जाएगी। अब देखो सिक्स की पावर थ्री और सिक्स की पावर वन, ये आपका क्या हो जाएगा सिक्स की power four into one upon four, four से फोर कट गया, आंसर आपका क्या आ गया सिक्स, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। अब देखिए Question number thirteen, thirteen number question में आपको क्या है, टू की क्यूब प्लस फाइव की क्यूब, फाइव की स्क्वायर माइनस टू की क्यूब का आपको मान बताना है। तो इसको आप क्या लिख सकते हो, इसको आप फाइव स्क्वायर प्लस टू की क्यूब और ये क्या लिख सकते हो, फाइव की स्क्वायर माइनस टू की क्यूब। अब ये देखो आप, ये ए और ये बी, तो ये आपका क्या बन गया, ए प्लस बी और ए माइनस बी, और ये आपका क्या होता है, A square minus B square, यही होता है ना। तो अब देखो आप A plus B A minus B, तो ए स्क्वायर आपका क्या होगा, पाँच की स्क्वायर माइनस बी आपका क्या हो गया, टू की क्यूब की स्क्वायर। तो ये आपका क्या होता है, पांचू पांचू पच्चीस, ट्वेंटी फाइव को ट्वेंटी फाइव से करेंगे तो ये आपका क्या आ जाएगा, सिक्स ट्वेंटी फाइव, और ये आपका क्या हो जाएगा, टू की पावर क्यूब एट और एट की पावर कितनी होती है, सिक्सटी फोर। अब देखो फाइव में से फोर गया वन, ट्वेल्व में से सिक्स गया सिक्स, और सॉरी फाइव में से वन गया वन और ट्वेल्व में सिक्स गया सिक्स, ये बच गया आपका फाइव। तो option number C five six one आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number fourteen, question number fourteen है, यदि एक त्रिभुज में बराबर लंबाई का केंद्रक और लंबवत है तो निम्न में से कौन सा त्रिभुज के बारे में सही है, समकोण, समतुल्य, विषमबाहु या अधिक कोण। तो समबाहु जो त्रिभुज है, सिर्फ क्या है, समबाहु त्रिभुज ही केवल एक ऐसा त्रिभुज है, समबाहु त्रिभुज जिसके अंदर क्या होता है, समबाहु त्रिभुज ही केवल एक ऐसा त्रिभुज है जिसके अंदर केंद्रक, लंबवत और अंतः केंद्र और परिकेंद्र वो क्या होते हैं, एक ही बिंदु पर होते हैं। कौन सा, समबाहु त्रिभुज, तो वो क्या होते हैं, समतुल्य होते हैं। तो इसलिए ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन देखिए, यदि ए आपका फोर हंड्रेड है, बी आपका सिक्स हंड्रेड है, तो ए बी से कितना प्रतिशत कम है। तो देखिए ए कितना कम है, टू हंड्रेड, और आपको पूछा क्या है, ए बी से कितना परसेंट कम है, तो नीचे क्या आएगा, बी का डिवाइड इंटू हंड्रेड, टू से टू गया दो, थ्री बार कट हो गया, अब थ्री थ्री ज़ा नाइन, वन थ्री थ्री ज़ा nine point three three, option number C आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, दो संख्याओं का अनुपात क्या है आपका टू रेशियो थ्री, यदि दोनों संख्याओं का योग आपका सेवेंटी फाइव है तो दोनों संख्याओं में से बड़ी संख्या कौन सी होगी। अब दो संख्याओं का अनुपात, तो दो संख्याओं का आपका अनुपात मतलब दो संख्याओं का योग देखिए, तो योग कितना है सेवेंटी फाइव, ये आपका क्या हो गया five x is equal to seventy five. अब फाइव को कट किया, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो एक्स आपका क्या आ गया, एक्स आ गया आपका फिफ्टीन। तो दोनों संख्याओं में से बड़ी संख्या, बड़ी तीन वाली होगी, तो फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर्टी फाइव, तो ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर्टी फाइव। अब देखिए question number seventeen, seventeen number question है, यदि twenty three x plus twenty three y is equal to one eighty four है तो एक्स तथा वाई की वैल्यू बताइए। तो देखिए इन दोनों में क्या कर लेंगे, ट्वेंटी थ्री कॉमन ले लेंगे, x plus y is equal to one eighty four. अब इसको कट कर दो, कट करेंगे तो ट्वेंटी थ्री देखो एट ज़ा हो जाएगा ना, तो एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, एट टू ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन और टू एटीन, तो ये क्या आ जाएगा एट टाइम। तो एक्स प्लस वाई का जो जोड़ है टोटल है वो कितना आ जाएगा एट, और एवरेज निकालने के लिए हम क्या करेंगे दो, दो चौके आठ, तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर एटीन, एक घड़ी का विक्रय मूल्य नौ सौ छियासठ रुपये है तथा लाभ फिफ्टीन परसेंट है, यदि विक्रय मूल्य सेवन नाइन एट है तो हानि प्रतिशत क्या होगा। देखिए एक घड़ी का जो सेल प्राइस है वो नौ सौ छियासठ है, प्रॉफिट कितना है फिफ्टीन परसेंट है। यदि उसका सेल वैल्यू कितनी है, उसने बेचा कितने में है सात सौ अठानवे रुपये में, ठीक है, तो उसको कितने का लॉस होगा, ठीक है। तो देखो इस चीज में क्या करेंगे, जो नाइन देखो जो नाइन सिक्स सिक्स है इसमें फिफ्टीन परसेंट का प्रॉफिट ऐड है, ऐड है ना प्रॉफिट नाइन सिक्स सिक्स में, लेकिन हम इसको इस तरह से नहीं लिखेंगे, हम इसको सीधा क्या करेंगे, सीधा लिखे। कैसे, देखो ये 115 की वैल्यू क्या है नौ सौ छियासठ, तो हमें निकालनी है सात सौ अट्ठानवे की वैल्यू, ठीक है, किसकी वैल्यू निकालनी है सात सौ अट्ठानवे की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। अब देखो अब इसको कट कर देते हैं, किससे, देखो 23 से कट करके देखते हैं, 23, थ्री ज़ा कितना होता है, 23 थ्री ज़ा तीन तिया नौ और तीन दूनी छः, ठीक है। अब फोर से करके देखते हैं ये कितना होगा, आ, चार तिया बारह और आ, चार तिया बारह, देखो ट्वेंटी थ्री से ये आ, कट हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री थ्री ज़ा कितना होता है तिया नौ और तीन दूनी छः, सिक्सटी नाइन। ट्वेंटी थ्री फोर ज़ा कितना होता है, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और फोर टू ज़ा एट और नाइन, ठीक है, नाइन्टी टू। तो ये कितनी बार कट हो गया, फोर टाइम। यहाँ पे कितना बच गया, फोर। ट्वेंटी थ्री टू ज़ा फोर्टी सिक्स और ट्वेंटी थ्री फाइव ज़ा कितना होता है, वन वन फाइव। अब ये कट हो जाएगा फोर्टी टू से, फोर्टी टू वन ज़ा फोर्टी टू। अब सेवेंटी नाइन में से आपने फोर्टी टू लेस किया, कितना, नाइन में से टू गया सेवन, सेवन में से फोर गया थ्री, थ्री सेवन एट। तो अब देखिए टू नाइन ज़ा एटीन, तो फोर्टी टू को आप नाइन से मल्टीप्लाई कीजिए, नौ दूनी अठारह, नौ चौके छत्तीस और एक सैंतीस, मतलब ये कितनी बार हो गया, नाइनटीन बार। तो उन्नीस पाँच पिचानवे, नाइन्टी फाइव। तो ये कितनी वैल्यू हो गई, नाइन्टी फाइव परसेंट वैल्यू हो गई, मतलब पाँच परसेंट का लॉस हो गया। हंड्रेड में से आप नाइन्टी फाइव को लेस करोगे, ठीक है। अब देखिए next question number nineteen, question number nineteen है, देखिए आपको अंडर रूट दे रखा है, तो हम यहीं से स्टार्ट हो जाते हैं। देखिए ये हमारा सेवनटीन का रूट है, ये हमारा सिक्सटीन का है। रूट आपको लर्न हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, आपको लर्न करना थर्टी तक आपको एटलीस्ट फिफ्टी तक आपको रूट जो है वो लर्न होनी चाहिए। फाइव ट्वेंटी नाइन जो है वो आपका ट्वेंटी थ्री का है और यहाँ पे आपका फोर सेवन थ्री आपका बच जाता है। अब इनको टोटल कर लेते हैं, इनके ऊपर रूट है, तो देखिए तीन और तीन थ्री थ्री सिक्स, सिक्स और सिक्स ट्वेल्व, ट्वेल्व और एक बार सिक्स ऐड कर लो, ट्वेल्व और six eighteen, eighteen plus one कितना हो जाएगा, एटीन प्लस वन हो जाएगा नाइनटीन, वन कैरी। अब ये देखो सेवन और टू नाइन, नाइन और वन टेन, टेन और वन इलेवन, इलेवन और one twelve, four five, five two nine किसका होता है आपका ट्वेंटी थ्री का। तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट हो जाएगा ट्वेंटी थ्री। अब देखिए question number twenty, triangle D E F में, अब देखिए यहाँ पे आपको दिया है कि ट्रायंगल डी ई एफ में, देखिए ट्रायंगल डी ई एफ में ये ई जो है ये समकोण है, मतलब ये 90 डिग्री का हो गया आपका ई, ठीक है। यदि cos D eight upon seventeen है, cos D, cos D, cos D आपका क्या होगा, बेस अपॉन हाइपोटेनियस, ये कितना है एट अपॉन सेवनटीन, तो ये एट हो गया और ये हो गया आपका सेवनटीन, ठीक है। अब डी ई एफ में ये ई हो गया, ये डी हो गया, ये एफ हो गया, ठीक है। अब आपको सेक एफ निकालना है, क्या निकालना है, सेक एफ। सेक एफ जो है वो आपका क्या होता है, सेक एफ होता है आपका D F upon F E, मतलब आपका क्या हो जाएगा सेक एफ, सेक एफ हो जाएगा एच अपॉन सेक एफ, ये सॉरी ये सेवनटीन है आपको परपेंडिकुलर, तो आपको फाइंड आउट करना है। तो सेक एफ आपका क्या हो जाएगा, डी एफ मतलब एच अपॉन पी। तो अब हम क्या करेंगे, फाइंड आउट करेंगे। तो देखो ई एफ हमारा क्या होता है, अंडर रूट हाइपोटेनियस पाइथागोरस लगाएंगे हम, डी एफ की स्क्वायर माइनस डी ई की स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए, देखो डी एफ क्या है आपका सेवनटीन की स्क्वायर और डी ई आपका क्या है एट की स्क्वायर, ठीक है। सेवनटीन की स्क्वायर कितना है आपका, सेवनटीन की स्क्वायर है टू एटी नाइन और एट की स्क्वायर सिक्सटी फोर। नाइन में से फोर गया फाइव, एट में से सिक्स गया टू, और ये क्या आ गया टू, टू टू फाइव किसका है फिफ्टीन का। सेक एफ आपका क्या आ गया, परपेंडिकुलर आपका क्या आ गया फिफ्टीन, ठीक है। तो सेक एफ आपका क्या होता है डी एफ सेवनटीन और एफ ई आपका क्या आ गया फिफ्टीन। तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सेवनटीन अपॉन फिफ्टीन। समझ में आया। अब देखो हमारे मैथ्स के क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गए। अब हम बढ़ते हैं हमारे कंप्यूटर के सेक्शन की तरफ, ठीक है। तो देखो कंप्यूटर का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कंप्यूटर के चार प्रमुख कार्यों का सही क्रम है? Input, process, output, storage, storage, output, process, input, process, output, input, storage, input, output, process, storage. सबसे पहले क्या होता है, इनपुट होता है, उसके बाद आपकी प्रोसेस होती है, उसके बाद आउटपुट और उसके बाद स्टोरेज। ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर twenty two, twenty two है आपका, कंप्यूटर लैंग्वेज में एक किलो बाइट बराबर है एक हज़ार चौबीस बाइट के, हज़ार बाइट के, सौ बाइट के या एक सौ चौबीस बाइट के। तो कंप्यूटर लैंग्वेज के अंदर एक किलो बाइट जो है वो बराबर होती है आपकी एक हज़ार चौबीस बाइट के। अब देखिए क्वेश्चन नंबर twenty three, twenty three आपका क्वेर्टी का उपयोग जो है वो संदर्भ में है प्रिंटर, मॉनिटर, जॉयस्टिक या कीबोर्ड। किसके संदर्भ में होता है? वो होता है आपका कीबोर्ड के संदर्भ में। अब देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, निम्नलिखित में से कौन सा एक हार्डवेयर का उदाहरण नहीं है? स्कैनर का, कंपाइलर का, माउस का या प्रिंटर का। बताइए कौन सा हार्डवेयर का एग्जाम्पल नहीं है? वो है आपका कंपाइलर। ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, एक कंप्यूटर सिस्टम में कौन सा एक पॉइंटिंग डिवाइस के रूप में उपयोग किया जाता है? प्लॉटर, स्कैनर, जॉयस्टिक और प्रिंटर। बताइए कंप्यूटर सिस्टम में कौन सा एक पॉइंटिंग डिवाइस के रूप में यूज किया जाता है? वो है जॉयस्टिक। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए आपका कंप्यूटर का सेक्शन भी हो गया। अब आपका आता है इंग्लिश का सेक्शन, जो हम बहुत ही केयरफुली पढ़ेंगे, जो बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है। तो देखिए इंग्लिश का सेक्शन हम स्टार्ट करते हैं। वही फर्स्ट हमारा क्या आएगा, पैराग्राफ। तो हम पैराग्राफ पढ़ते हैं, हम रीड करना स्टार्ट करते हैं। हमारा पैराग्राफ देखिए, for any activity discipline is the key word. किसी भी एक्टिविटी के अंदर जो डिसिप्लिन है, अनुशासन है, वो क्या होता है, एक कुंजी वर्ड है, एक की वर्ड है। It should begin with the self, then be extended to the family, neighbours, environment, work place, society and the nation at stage. It should begin, ये कब स्टार्ट होता है? It should, जब हमें स्टार्ट करना चाहिए विद द सेल्फ, सबसे पहले खुद के साथ, देन बी एक्सटेंडेड, फिर इसको जो है वो एक्सटेंड करना चाहिए फैमिली के साथ, फिर आस पड़ोस में, और फिर एनवायरनमेंट में, और फिर जो है वातावरण में, और फिर जहाँ पे आप काम करते हैं उन उस समाज में, एंड द नेशन, और फिर पूरे राष्ट्र में एक लार्ज बड़े लेवल पे इसको जो है वो स्टार्ट शुरू करना चाहिए। It is from society then inspiration is drawn. इससे जो है वो सोसाइटी को, जो समाज है उसको क्या मिलती है, इंस्पिरेशन, प्रेरणा मिलती है। Systems and institution should provide the inspiration to society through performance. कि जो सिस्टम और जो प्रणाली और जो संस्थाएं हैं वो शुड प्रोवाइड जो है वो उनको प्रदान करनी चाहिए द इंस्पिरेशन, उनको क्या करनी चाहिए, प्रेरणा प्रदान करनी चाहिए टू सोसाइटी, सोसाइटी को थ्रू परफॉर्मेंस, किसके थ्रू, परफॉर्मेंस करके उनको क्या करनी चाहिए, उनको प्रेरणा समाज को प्रोवाइड करवाना चाहिए। विच टर्न, उसके बदले में क्या होगा, will provide leaders capable of rebuilding and restructuring society in the strong nation. उसके बदले में क्या होगा कि जो लीडर्स हैं, जो नेता हैं, वो समर्थ होंगे प्रोवाइड करवाने में, उनका पुनर् पुनर्निर्माण करने में और रीस्ट्रक्चर, पुनर्गठन करने में एक सोसाइटी का इनटू स्ट्रॉन्ग नेशन, एक ताकतवर राष्ट्र के रूप में उसको जो एक सोसाइटी को रीबिल्ड और रीस्ट्रक्चर करने में वो सक्षम होंगे। The nationality is spirit then become infectious. तभी जो जो राष्ट्रवादिता है वो क्या होगी, स्पिरिट, उनकी ताकत होगी, देन बिकम वो क्या बनेगी, एक इन्फेक्शियस बनेगी, एक संक्रामक बनेगी, एक से दूसरे लोगों में फैलेगी, तभी राष्ट्रीयता आएगी। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चंस, क्वेश्चन है आपका twenty six number, what is the key word for activity according to the passage. इस पैसेज के अकॉर्डिंग एक्टिविटी जो है उसमें आ, कौन सा कीवर्ड मतलब माना है इसने एक्टिविटी के रूप में, active discipline, key discipline, active discipline को, की डिसिप्लिन को, सेल्फ डिसिप्लिन को और ओनली डिसिप्लिन को। तो किसको माना है, ओनली डिसिप्लिन को। ये हमारी फर्स्ट लाइन के अंदर ही आया था।
अब देखिए question number twenty seven, according to the passage discipline should begin, कि पैसेज के अकॉर्डिंग डिसिप्लिन जो है वो शुड बिगिन्स, वो स्टार्ट करना चाहिए किससे, with the self, with the discipline, self, family and neighbours, with the self, family, neighbours and environment, with the self, family, work place, society. तो सबसे पहले कहाँ से स्टार्ट करना चाहिए, खुद से, विद द सेल्फ से। ये भी हमने ऊपर पैराग्राफ में पढ़ा है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 28, 28 नंबर क्वेश्चन है, according to the passage a good leader should be capable of. एक गुड लीडर जो है वो किस चीज़ में कैपेबल होना चाहिए, तो हमने ऊपर पढ़ा है rebuilding and restructuring society into a strong nation. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, ना कि ये होगा, ना ये होगा, ना ये होगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 29, क्वेश्चन नंबर 29 है, what is the meaning of word infectious in the passage. Infectious sir, संक्रामक का क्या मतलब है यहाँ पे, dangerous, spreading to everyone, spreading to everyone by germs, give disease. यहाँ पे संक्रामक का मीनिंग तो वही है स्प्रेडिंग टू एवरीवन, लेकिन ये क्यों आया कि मतलब इन्फेक्शियस इसलिए दिया है कि नेशनलिटी, राष्ट्रवादिता जो है वो एक से दूसरे में फैलना, तो तभी यहाँ पे इन्फेक्शियस का यूज किया गया है। अब देखिए आपके फिल इन द ब्लैंक्स हैं, यहाँ पे आपके, अ, ब्लैंक्स करेक्ट, आपको यहाँ पे वर्ब भरनी है, वर्ब फिल करनी है, ठीक है। तो ही यहाँ पे आर्टिकल नहीं होगा, यहाँ पे वर्ब होगा। He break it a grudge against his aunt, ठीक है। तो उसने अपनी आंटी के अगेंस्ट क्या की, गर्ज का मतलब होता है शिकायत, शिकायत। तो बियर, बियर, बियर्स, बियरिंग और बियर। तो यहाँ पे आपका जो है, यहाँ पे ही आपका सिंगुलर है, सिंगुलर है तो यहाँ पे वर्ब की फ-, फिफ्थ फॉर्म आएगी, वो है आपकी बियर्स। ये आपका सिंपल, अ, प्रेजेंट है, सिंपल पार्ट प्रेजेंट में आपकी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब जो है उसकी फिफ्थ फॉर्म आती है, एस ई आई एस लगता है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 31, 31 है आपका, it seems that higher education nowadays become, uh, nowadays, uh, bracket for those who can afford it. कि ये ऐसा प्रतीत होता है कि हायर एजुकेशन जो है वो इन दिनों में, मतलब इसका मीन क्या है कि it seems that higher education nowadays is for those who can afford it, मतलब जो अफोर्ड कर सकते हैं वही हायर एजुकेशन कर सकते हैं। इम्पोज्ड लागू करना, मीन्ड, गिवन और प्लान, इसका मीन्ड मतलब इसका मीनिंग है ये।
तो अब देखिए question number thirty two thirty two number question के अंदर आपको क्या करना है? Fill in the blanks using correct preposition okay correct preposition fill करेंगे। Sanjay decided to put his put his whole life Sanjay ने अपनी पूरी लाइफ के लिए डिसाइड किया bracket the service of Mother India कि वो पूरी लाइफ जो है वो सर्विस uh, देगा किसको? मदर इंडिया को। भारतीय जो माता है उसको सर्विस देगा। तो यहाँ पे अपोन आएगा, होल लाइफ में देगा तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका? In is the correct preposition. अब देखिए question number thirty three, she looked bracket her crown everywhere. She looked, उसने she looked देखा हर अपना क्राउन हर जगह, तो इसमें क्या आएगा आपका? Option number C looked in thirty three, option number B, she looked in her crown everywhere. उसने अपना जो क्राउन है, she looked for, अच्छा उसने अपने क्राउन के लिए हर जगह देखा, तो यहाँ पे बी करेक्ट, सॉरी नहीं होगा, यहाँ पे four is your correct answer, B is your correct answer. Okay, thirty three का क्या हो जाएगा? बी, सॉरी ए। अब देखिए थर्टी थ्री, देखिए थर्टी थ्री के अंदर आपने जो है वो, अब देखो लास्ट आपका परिपोजिशन, लास्ट क्या है आपका, देखिए I write bracket my sister every month. क्या किया उसने? I write, I write in, of, to और एट, तो इसका आंसर होगा I write to my sister every month. मैंने मतलब आई राइट, मैंने लिखा, एवरी मंथ प्रत्येक मंथ, टू माई सिस्टर मेरी सिस्टर को प्रत्येक मंथ लिखा, जो भी लेटर लिखा कुछ भी लिखा वो नहीं दिया, इसने बोला कि मैंने अपनी सिस्टर को प्रत्येक मंथ लिखा, तो इसमें आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, देखिए थर्टी फाइव के अंदर क्या है, थर्टी फाइव दिया है rearrange the parts of sentence in correct order. आपको क्या करना है, आपको रीअरेंज करना है। तो देखिए एवरी सीजन, एवरी सीजन, देखिए अब इसमें कनेक्ट करेंगे, automobiles can be new model of seen on Indian roads, ठीक है। तो देखिए एवरी सीजन, देखो new models of automobiles, automobile her season में ऑटोमोबाइल के जो नए मॉडल हैं वो कैन बी सीन, वो देखे जा सकते हैं ऑन इंडियन रोड्स, इंडिया की रोड्स पे। तो इसका थर्टी फाइव का आंसर आपका क्या हो जाएगा, Q P R, option number B आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्यू पी आर। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, any investment bracket any investment is made with the hope that the assets will earn profit. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, एनी इन्वेस्टमेंट, कोई भी investment is made with, is made with the hope that asset will earn profit. तो इसमें आपका पूरा कि कोई भी इन्वेस्टमेंट जो है वो की जाती है इस होप से कि दैट द असेट्स, जो असेट्स है उससे हमें क्या मिलेगा, रिटर्न में हमें प्रॉफिट अर्न होगा। तो इसमें पी क्यू आर इज आपका ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, पी क्यू आर। अब देखिए next question number D. Question number D है choose the correct alternative for the following sentence. He was too slow to win the race, कि वह क्या था, वह रेस जीतने के लिए स्लो था, बहुत स्लो था। क्या था, रेस जीतने के लिए बहुत स्लो था। तो he is so slow that he can not, वह बहुत ज़्यादा स्लो था इसीलिए वह रेस नहीं जीत सकता था। नो, ही वॉज, वह था, तो हम इसको प्रेजेंट में तो बना ही नहीं सकते, हमें पास्ट में, तो ये तो आएगा ही नहीं, ठीक है। तो he was so slow that, he was so slow that he could not win the race, वह बहुत स्लो था इसीलिए जीत नहीं सका। तो इसलिए B is your correct answer. Can not नहीं आएगा, पास्ट है इसलिए हम कुड का यूज करेंगे। अब देखिए question number thirty eight, transform the given sentence into assertive. Assertive sentence में आपको चेंज करना है, ठीक है। तो how gorgeous is the sunset, कि सनसेट कितना गोजियस है, तो आप सीधा इसको करेंगे the sunset is very gorgeous, कि जो सनसेट है आपको नॉर्मल सेंटेंस बनाना है ये, तो the sunset is very gorgeous, कि सनसेट जो है वो कितना सुंदर है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी आपको करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए question number thirty nine, find out the grammatically wrong sentence. Grammatically wrong sentence जो है वो फाइंड आउट करना है आपको। He feels bad about the defeat, हार के बारे में हम जो है वो बुरा फील करते हैं, तो ये आपका करेक्ट है। All the boys scout wear half pants, की जो सारे बॉयज हैं वो क्या करते हैं स्काउट में हाफ पैंट पहनते हैं, ये भी सही है। He hopes to secure good marks, no, ये आपका रोंग है। इसमें आपका क्या आएगा, गुड मार्क्स के स्थान पे आपका जो है गुड मार्क के स्थान पे गुड मार्क्स आएगा, कि हमें होप है सिक्योर करने के गुड मार्क्स, तो यहाँ पे ये वाला रोंग हो जाएगा option number C. Gavaskar is the brandman of India, तो ये भी आपका करेक्ट है। अब देखिए question number forty, question number forty में है आपका supply of the correct from the verb in the following sentence. अब आपको इसमें करेक्ट पूरा हेल्पिंग वर्ब से और वर्ब दोनों भरनी है। तो he bought a new dress last week, उसने लास्ट वीक नई ड्रेस खरीदी। तो ये क्या है, सिंपल पास्ट में उसने लास्ट वीक खरीदी। तो यहाँ पे हैज बोट तो आएगा ही नहीं क्योंकि ये, अ, प्रेजेंट में है, हैज बीन ये भी नहीं आएगा और ये भी, ये तीनों, अ, प्रेजेंट के हैं। उसने लास्ट वीक पास्ट की बात आ रही है तो यहाँ पे वर्ब की सेकंड फॉर्म सिंपल पास्ट आपका बोट हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन नंबर 41, देखिए 41 नंबर क्वेश्चन आपका क्या है। देखिए आपको क्या पूछा है, choose the alternative which best express the meaning of idiom और फ्रेज। आपको ईडियम और फ्रेज बताना है। To beat about the bush, क्या करना, to beat about the bush. तो, अ, इसमें, अ, क्या करना है इसका कि, अ, बुश के बारे में टू बीट पीटना, तो to punish an innocent person, एक इनोसेंट पर्सन को पनिशमेंट देना। टू हैंग अराउंड, अ, चारों, अ, मतलब हैंग करना। To boost about one self, अपने आप को बूस्ट करना। टू रिमेन आइडियल, आइडियल बनाए रखना। तो इसमें क्या होगा, 41 का होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, कि इधर इधर की बातें करना। तो option number C to boost about one self, मतलब इधर उधर की बातें करना। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 42, 42 का मतलब इन एप्पल पाई ऑर्डर, मतलब पूर्ण क्रम या व्यवस्था। इन एप्पल पाई ऑर्डर मतलब एक व्यवस्था के अकॉर्डिंग काम करना। ठीक है, तो देखो to change for the better, better के लिए चेंज करना। Expose one inner feeling to the others, दूसरे की फीलिंग के लिए एक्सपोज करना अपने अंदर की फीलिंग को। परफेक्टली मैथ्यो, अ, मैथोडिकली अरेंज, या कि परफेक्टली उसको पूर्ण क्रम या सुव्यवस्थित करना। तो option number C in apple pie order, किसी चीज को क्रम में अच्छे से अरेंज करना। अब देखिए question number 43, choose the correct synonym of the given word. Petition, petition का मतलब क्या होती है? पिटीशन का मतलब बोलते हैं ना, पिटीशन फायर कर दी, अपील कर दी, अ, आवेदन फाइल कर दिया कोर्ट के अंदर। तो पिटीशन होता है आवेदन। तो इसको क्या बोल सकते हैं, रोटेशन, एडमिनिस्ट्रेशन, प्र-, अ, प्रशासनीय, अपील। तो इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा आपका, अपील, आवेदन करना, वोकेशन, छुट्टियाँ। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन नंबर 44, Choose the correct opposite of the given words. Opposite words, opulent. Opulent का मतलब क्या होता है? ओप्यूलेंट एक एडजेक्टिव है आपका। ओप्यूलेंट क्या है? एडजेक्टिव है। ओप्यूलेंट का मतलब होता है धनी, प्रचुर। तो धनी प्रचुर, इसका उल्टा क्या हो जाएगा? यहाँ पे तो आपको सीधा ही दे रखा है पुअर, गरीब। ठीक है, पुअर गरीब, इन सब का मतलब क्या होता है आपका? धनी, वेल्दी धनी, सम्प्यूचस का भी धनी। ठीक है, अब देखिए question number forty five, choose the one word which the best substitute for the given word sentences. A person who collect and studies stamps. एक पर्सन जो स्टडीज और जो स्टैम्प है उनको कलेक्ट करता है, इकट्ठा करता है, उसको वन वर्ड में हम क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं बताइए? उसको बोलेंगे आप फिली, फिलिए, फिलिएटिलिस्ट। तो ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, डाक टिकट संग्रहकर्ता। ठीक है, question number forty six, A sentence has been given in active passive voice. Out of four given alternatives, select the one which best express the same sentence in passive active voice. ठीक है, अब आपको क्या करना है, इसमें आपको पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करना है। The chef did not cook a dish. तो इसमें सीधा देखिए, ए डिश, डिड की जगह यहाँ पे क्या आ जाएगा, वॉज। तो a, a dish was not cooked by the chef. तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, a dish was not cooked by the chef. Option number A ही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए question number forty six, forty six number question है, which best express the same sentence in indirect speech. आपको डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच बताना है। Raj said I am happy to be here this evening. Raj ने कहा कि मैं इस शाम को क्या हूँ, खुश हूँ। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, Raj said that, I Raj के अकॉर्डिंग आएगा, ही एम राज के अकॉर्डिंग आएगा, was happy to be here की जगह देयर आएगा, दैट इवनिंग। ठीक है, Raj said that he was happy to there that evening. तो ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए लास्ट आपके थ्री क्वेश्चन, इसमें क्या आपको एरर फाइंड आउट करनी है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 48 देखते हैं कि इसमें हमारी क्या एरर है। तो he is anxious not only to acquire knowledge but also eager to display it. देखिए क्वेश्चन नंबर 48 के अंदर क्या होगा, he is anxious not only, तो यहाँ पे क्या आएगा, नॉट ओनली, तो ही इज नॉट ओनली एनॉक्सियस हो गया, होगा, क्या होगा, he is not only anxious होगा टू एक्वायर नॉलेज। यहाँ पे एनॉक्सियस नॉट ओनली नहीं होगा, नॉट ओनली आपके क्या आ जाएगा, आपके आगे आ जाएगा, इसलिए ऑप्शन नंबर ए में ही यहाँ पे प्रॉब्लम हो जाएगी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 49, 49 है आपका, the officer as well as the assistant absented themselves from the officer. यहाँ पे the officer as well as the assistant, officer की बात हो रही है और असिस्टेंट की बात हो रही है, तो यहाँ पे आपका क्या आएगा, officer as well as the assistant absent, absented themselves की जगह यहाँ पे आपका क्या आएगा, हिमसेल्फ का प्रयोग होगा। क्या होगा, देमसेल्व्स की जगह हिमसेल्फ का प्रयोग होगा, क्योंकि जो सेंटेंस है उसके अंदर जो सब्जेक्ट है क्या है आपका, ऑफिसर, और जो कि थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है, इसलिए यहाँ पे आपके क्या आएगा, थर्ड पर्सन प्लूरल नंबर में नहीं है, इसलिए यहाँ पे आपके क्या आएगा, हिमसेल्फ। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन नंबर 50, लास्ट क्वेश्चन आपका, there are so many filth all round around the place, कि there are so many filth, तो यहाँ पे सो मैनी की जगह आपका क्या आएगा, सो मच आएगा। ठीक है, काउंटिंग की बात हो रही है तो यहाँ पे सो मच आएगा, तो ऑप्शन नंबर ए में आपके यहाँ पे मिस्टेक हो जाएगी। ठीक है, तो आपका टेस्ट सीरीज कंप्लीट होता है। आई होप आपको क्वेश्चंस अच्छे लगे होंगे। हम नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे एक नेक्स्ट बहुत अच्छी टेस्ट सीरीज के साथ, और ये करिएगा और बेनिफिट उठाइएगा। Bye bye.